नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं तीन वोल्ट एलईडी को 12 वोल्ट Battery से blinking light बनाना सिखाने वाले हैं। सो दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद आप जैसे इस ब्लिंक लाइट को बना के जैसे आप वैसे तो आप कहीं भी जला सकते हैं, लेकिन ख़ास तौर से जब मान लीजिए आपका गाड़ी का जो इंडिकेटर होता है किसी प्रॉब्लम की वजह से आपका इंडिकेटर नहीं जल रहा है, तो इसे बना के आप इंडिकेटर के लिए बहुत अच्छी तरह से यूज कर सकते हैं। और वो भी हमारा जो ये ब्लिंक लाइट सर्किट है बहुत छोटा सर्किट है, इजीली आप इसे बना सकते हैं। तो आइए देर न करते वीडियो करते हैं स्टार्ट और बताते हैं कैसे आप ब्लिंक सर्किट को बना सकते हैं। तो अभी आप लोग देख सकते हैं हमारे पास यहाँ कई कलर के एलईडी, आप लोग किसी भी कलर का एलईडी ले सकते हैं जो आपको अच्छा लगे, ठीक है। तो भाई यहाँ हम 12 वोल्ट का ब्लिंक सर्किट बनाने वाले हैं। तो यहाँ जो हमारी एलईडी होती है, एक एलईडी मैक्सिमम 4 वोल्ट पे चलती है, ठीक है। उससे कम आप देंगे तो हल्की रोशनी देगी, लेकिन 4 वोल्ट पे फुल रोशनी देती है। तो क्या करेंगे, यहाँ तीन एलईडी किसी भी कलर का आपको जो अच्छा लगे वो ले लेंगे। तो मैं यहाँ वाइट एट एम एम का एलईडी ले लेता हूँ तीन। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इन तीनों एलईडी को सीरीज में आपको जोड़ देना होगा। सीरीज में कैसे जोड़ते हैं, एक एलईडी का प्लस और दूसरे एलईडी का माइनस। देखिए कुछ इस तरह से यहाँ जैसे प्लस वाला लेग मैं इसका मोड़ रहा हूँ, ठीक है। फिर इसके बाद जो दूसरा एलईडी लेंगे इसका जो है माइनस हम मोड़ेंगे इधर। अब प्लस माइनस देखिए कैसे पहचानना है। जब आप कोई नया एलईडी परचेज करेंगे तो आप देखेंगे इसमें एक लेग बड़ा होगा और दूसरा वाला लेग छोटा होगा, ठीक है। तो जो आपका छोटा लेग होगा वो होता है माइनस और जो बड़ा लेग होता है वो होता है प्लस। तो आपको क्या करना है, इस तरह से मोड़ के उसके बाद यहाँ इसका माइनस हमने मोड़ा है और दूसरे वाले का प्लस मोड़ा है। तो इस तरह से हमें इसका प्लस उसका माइनस आपस में जोड़ना है, फिर तीसरा जो जोड़ेंगे इसी तरह से जोड़ना है। तो ये हमारा सीरीज में जुड़ते चला जाता है। फटाफट मैं तीनों एलईडी को सीरीज में जोड़ लेता हूँ। तो हमें कुछ इस तरह से एलईडी को सीरीज में जोड़ लेना। आप जोड़ लेने के बाद देखिए अब इधर आपका एक प्लस बच गया और एक साइड में माइनस बच गया, दो हमारा ये प्लस माइनस हो गया। इसको मैं साइड में यहाँ रख देता हूँ। अब इसके बाद आपको ले लेना है ऑप्टो कपलर, ये 817 इस पर इसका नंबर लिखा होता है। अब ये कहाँ मिलेगा, तो इसको देखिए आप कोई भी ख़राब चार्जर हो उसमें से निकाल सकते हैं, या आपके पास इस तरह का कोई डीटीएच पावर सप्लाई है उसमें निकाल सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ से निकाला है, आप दूसरे में देख सकते हैं यहाँ हमारा ऑप्टो कपलर है। तो ये आपको चार्जर में भी मिल जाएगा, डीटीएच के पावर सप्लाई में भी मिल जाएगा और तमाम जगह ये ऑप्टो कपलर यूज होता है। अब आपको यहाँ ध्यान से देखना है, क्योंकि ये बहुत छोटा कंपोनेंट है तो इसे ध्यान से आपको देखना है। तो यहाँ आप देखेंगे एक साइड में आपको बिंदी नज़र आएगी, ठीक है। यहाँ एक साइड में, इस साइड में देखिए यहाँ कोने में आपको बिंदी नज़र आ रही होगी।
तो बिंदी नज़र आ रही। अब आपको क्या करना है, बिंदी साइड मेरा इधर है, ये ध्यान में रखिएगा। अब यहाँ मैं इसे यहाँ फंसा देता हूँ। इसके बाद आपको लेना है वन किलो ओम का रजिस्टर। तो वन किलो ओम का रजिस्टर जो कलर कोड होता है आपका, भूरा, काला, लाल, ठीक है। ये आपको वन किलो ओम का रजिस्टेंस ले लेना है। और इसका बिंदी देखिए यहाँ है, यहाँ बिंदी है, बिंदी साइड और नहीं जोड़ना है, उसके दूसरे साइड में, इस साइड में हमें इस इस लेग पे और इस लेग पे, दोनों लेग पे हमें इस तरह से जो हमारा वन किलो ओम का रजिस्टेंस है इसको इस तरह से यहाँ जोड़ देना है। रजिस्टेंस को हमें कुछ इस तरह से जोड़ लेने के बाद अब हमें ले लेना है एक कैपेसिटर। तो यहाँ मैंने लिया है 220 यू एफ पच्चीस वोल्ट, आप इसकी जगह 100 यू एफ पच्चीस वोल्ट भी ले सकते हैं, ठीक है। 470 यू एफ पच्चीस वोल्ट ले सकते हैं, क्योंकि अब इसका स्पीड के ऊपर निर्भर है आपको कितना स्पीड चाहिए, उसी हिसाब से आपको कैपेसिटर लेना है। तो 100 से 220 तक लेंगे तो आपको अच्छा स्पीड ये देगा। अब क्या करना है, इसके प्लस वाले में देखिए यहाँ आपको इधर माइनस का सिंबल है, माइनस हो गया और दूसरे साइड वाला प्लस हो गया। तो प्लस वाले में एक छोटा सा वायर यहाँ पे हम जोड़ लेंगे। अब इस तरह से छोटा सा वायर मैंने प्लस वाले में यहाँ जोड़ लिया और माइनस वाले को हमें कहाँ जोड़ना है, यहाँ ऑप्टो कपलर का इस वाले पिन, ठीक है, हमारे ये वाली जो पिन है जहाँ हमारा रेजिस्टेंस जुड़ा हुआ है, उसी वाले पिन पे हमें इस कैपेसिटर को जोड़ देना, यानी कैपेसिटर के माइनस को आपको यहाँ पे जोड़ देना है। देखिए हमने यहाँ कुछ कैपेसिटर को इस तरह से यहाँ जोड़ दिया और इस कैपेसिटर का प्लस वाला यहाँ से दूरी, मतलब इसमें शॉर्ट न होने पाए। इसके बाद हमें ले लेना है एक टेन किलो ओम का रेजिस्टेंस। तो यहाँ टेन किलो ओम का जो रेजिस्टेंस होता है वो आप देख सकते हैं, भूरा काला, ठीक है, सॉरी भूरा और काला और नारंगी, भूरा काला नारंगी, ये आपका टेन किलो ओम का रेजिस्टेंस होता है। इस रेजिस्टेंस को आपको कहाँ जोड़ना है, इस ऑप्टो कपलर पे जहाँ बिंदी वाला निशान है, बिंदी वाले निशान के पास में जो जो पिन है उसी पे आपको यहाँ इस रेजिस्टेंस को जोड़ देना है। तो यहाँ मैंने इस रेजिस्टेंस को भी जोड़ दिया। अभी दोस्तों इतना कर लेने के बाद अब इस वायर को हमें ठिकाने लगाना है। तो इस वायर को क्या करना है, जहां आपने रेजिस्टेंस को जोड़ा है ये टेन किलो ओम का, उसी पे हमें यहाँ जोड़ देना है। तो अभी देखिए जोड़ते हुए आपका रेजिस्टेंस यहाँ से हट भी सकता है, नहीं भी हट सकता है। तो अच्छे से हमारा ये जुड़ गया। अब इतना जोड़ लेने के बाद अब हमें इस एलईडी का यूज करना है। तो जो मैंने सीरीज में बनाया था तीन एलईडी, यानी यहाँ हमारा तीन वोल्ट चार वोल्ट का एलईडी है, तीन एलईडी मैंने लिया, बारह वोल्ट हो गया। अब इसमें क्या करना है, देखिए यहाँ इस साइड में प्लस है और इस साइड में माइनस है। तो आपको यहाँ जो रजिस्टेंस वाला हिस्सा है इस पे आपको प्लस जोड़ना है और ऑप्टो कपलर का एक पिन आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा खाली है, जिसे यहाँ खाली है, इस वाले पिन पे इस एलईडी का हमें माइनस जोड़ देना है कुछ इस तरह से। तो अभी दोस्तों हमारा एलईडी यहाँ कनेक्ट हो चुका है, यहाँ प्लस है इस साइड में, इस साइड में माइनस है। तो ऐसा नहीं है कि हमने एलईडी यहाँ जोड़ दिया, आपको भी यही जोड़ना है। अगर आपको इंडिकेटर में यूज़ करना है तो इस एलईडी में तार जोड़ के भी आप दूर जला सकते हैं, बस सर्किट आपको तैयार कर लेना है। इसके बाद अब यहाँ हम 12 वोल्ट सप्लाई देंगे। तो 12 वोल्ट सप्लाई देने के लिए मैंने यहाँ दो वायर लिया है। तो ये नीला वाला मेरा माइनस है और रेड वाला प्लस है। तो प्लस आपको जोड़ देना है, जहां आपका एलईडी का प्लस जुड़ा है उस वाले पॉइंट पे आपको प्लस वायर जोड़ देना है। अब जो माइनस वायर है, जहां आपने वन किलो ओम का रेजिस्टेंस जोड़ा है, जो आपका कपलर से इधर से होते हुए आया है, इसी वाले पॉइंट पे आपको यहाँ माइनस वायर को जोड़ देना है। अब जो हमारा सर्किट ये बन के टोटली कंप्लीट हो चुका है। एक बार आपको ध्यान से देख लेना है, कहीं आपका कहीं सटा वटा तो नहीं है। इसके बाद अब इसे हम सप्लाई देंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे पास यहाँ ये 12 वोल्ट की बैटरी है, तो 12 वोल्ट से मैं इसे सप्लाई देने वाला हूँ। तो यहाँ मैंने इसे प्लस लगा दिया और फिर यहाँ से माइनस को लगा दिया। तो अब आप देख सकते हैं जो हमारा ब्लिंक लाइट है वो अच्छी तरह से काम कर रहा है। थोड़ा सा मैं लाइट बुझा के आपको दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं जो हमारा ब्लिंक लाइट है वो अच्छी तरह से वर्क कर रहा है। ठीक है, अब यहाँ अच्छी तरह से वर्क कर रहा है। अब आपको चाहिए स्पीड हम थोड़ा सा बढ़ाना चाहते हैं, घटाना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ देखिए हमारा जो ब्लिंक लाइट है वो अच्छी तरह जल रहा है। क्योंकि यहाँ थोड़ा सा कैमरे मतलब मोबाइल का जो रोशनी है उसके कारण यहाँ देखिए बहुत ही अच्छा रोशनी दे रहा है। ब्लिंक लाइट हमारा अच्छी तरह से काम कर रहा है। अब मैं लाइट जला देता हूँ। और अब इसका स्पीड अगर आपको बढ़ाना है या घटाना है तो आपको क्या करना है, बस इस कैपेसिटर का वैल्यू आपको चेंज करना है। जैसे आपको बहुत देर देर तक चाहिए कि आपका एलईडी ब्लिंक करे तो आपको कैपेसिटर का वैल्यू थोड़ा बढ़ा देना है। जैसे मैंने यहाँ 220 यूएफ लगाया है तो आप इसकी जगह 1000 यूएफ लगा दीजिए। अगर आपको इस, इसकी स्पीड थोड़ा और फास्ट चाहिए तो इसकी जगह 100 यूएफ लगा दीजिए, सैंतालीस यूएफ लगा दीजिए। तो दोस्तों स्पीड इससे आप इसका कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।